नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, उत्तर प्रदेश में 16 सीटों पर उपचुनाव होने जा रहा है। अभी आपने देखा कि लोकसभा चुनाव संपन्न हो चुका है और अब उत्तर प्रदेश में नए सिरे से चुनाव की तैयारी नेताओं ने, पार्टियों ने शुरू कर दी है। तो वो 16 सीटें कौन सी हैं, सबसे पहले तो दोस्तों आप ये जान लीजिए, उसके बाद वीडियो में हम आगे बढ़ेंगे। तो दोस्तों, जिन सीटों पर चुनाव होने जा रहा है उन सीटों को पहले आप जान लीजिए। मैनपुरी की करहल सीट पर चुनाव होगा, फैज़ाबाद की मिल्कीपुर सीट, अंबेडकर नगर की कटेहरी सीट पर चुनाव होने जा रहा, मुरादाबाद की कुंदरकी सीट पर उपचुनाव होने जा रहा, अलीगढ़ की खैर सीट पर चुनाव होने जा रहा है, गाजियाबाद की सदर सीट खाली है, इस पर चुनाव होने जा रहा है, प्रयागराज की फूलपुर सीट पर उपचुनाव होगा, मीरापुर विधानसभा सीट पर उपचुनाव होगा, मिर्ज़ापुर की मझवा सीट पर उपचुनाव होगा। इसके अलावा छह सीटें और खाली होने जा रही हैं। वो छह सीटें जानते हैं कौन सी हैं? याद करिए, समाजवादी पार्टी के छह विधायकों ने बीजेपी को समर्थन दिया था राज्यसभा चुनाव के दौरान और अखिलेश यादव इसको लेकर बहुत ज़्यादा नाराज़ थे और अब माना जा रहा है इन छह विधायकों पर भी तलवार लटक रही है। तो वो कौन-कौन सी छह सीटें और है वो भी जान लीजिए दोस्तों। देखिए, एक तो ऊंचाहार विधानसभा सीट है जहां से मनोज पांडे विधायक हैं, राकेश पांडे की जलालपुर गोसाईगंज सीट पर चुनाव होगा क्योंकि यहां से अभय सिंह एमएलए हैं और इनकी भी सदस्यता पर तलवार लटक रही है। राकेश प्रताप सिंह गौरीगंज, विनोद चतुर्वेदी कालपी और पूजा पाल चायल से विधायक हैं। तो नौ और छः, ऊंचाहार, जलालपुर, गोसाईगंज, गौरीगंज, कालपी और चायल। इसके अलावा दोस्तों एक और सीट है कानपुर। कानपुर का जिक्र बहुत ज़रूरी है दोस्तों। यहाँ पर कानपुर का जिक्र इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यहाँ से इरफान सोलंकी इरफान सोलंकी की सीट रिक्त हो रही है। इरफान सोलंकी को सात साल की सज़ा होने के बाद ये सीट रिक्त हो रही है। तो कुल मिलाकर 16 सीटों पर दोस्तों, 16 सीटों पर अब उत्तर प्रदेश में उपचुनाव होने जा रहा है। हालांकि कुछ लोग 9 सीटें बता रहे हैं जो कि पूर्ण रूप से सही नहीं है, क्योंकि 6 जो विधायक हैं समाजवादी पार्टी के उनकी भी सीटें खाली होगी। और यहाँ पर दोस्तों बहुत दिलचस्प मुकाबला होगा। जो 6 सीटें खाली हो रही हैं, जो 9 लोग सांसद बन गए उसकी तो कोई बात नहीं, लेकिन जो 6 सीटें जहां पर समाजवादी पार्टी के खास तौर से विधायक थे, वो जो 6 सीटें हैं ऊंचाहार, जलालपुर, गोसाईगंज, गौरीगंज, कालपी और चायल, यहां पर काफ़ी दिलचस्प मुकाबला होने वाला है। तो दोस्तों 16 सीटों को लेकर bsp की तरफ से भी ऐलान लगभग कर दिया गया है और मायावती जी ने दिलचस्पी जाहिर कर दी है, इच्छा जाहिर कर दी है कि वो भी उपचुनाव में किस्मत आजमाएंगी। दोस्तों, ये अभी तक की बहुत बड़ी खबर है। बसपा के बारे में लोग कह रहे थे कि बसपा उपचुनाव नहीं लड़ेगी, बसपा उपचुनाव नहीं लड़ती है, लेकिन दोस्तों अब जो खबर आ रही है वो बेहद ही आ, हैरान कर देने वाली है, क्योंकि मायावती जी भी उपचुनाव में अपने प्रत्याशियों को उतारेंगी और अभी से चयन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। दोस्तों, आपको याद दिला दूं, इससे पहले जब लोकसभा का चुनाव हो रहा था तब चार सीटों पर चार सीटों पर उपचुनाव हुआ था। उन सीटों पर भी bsp ने अपने प्रत्याशी उतारे थे और अब इन 16 सीटों पर भी bsp ने प्रत्याशियों के चयन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। प्रत्याशियों का बायोडेटा कहा जा रहा मंगवाया जा रहा है और खबर यह भी है कि एक एक सीट को लेकर कई सारे जो उम्मीदवार हैं उनके बायोडेटा पहुंचना शुरू हो चुके हैं। दोस्तों, ये अंदर की खबर मैं आप तक पहुंचा रहा हूं और सूत्रों की माने तो इस समय बहुत सारे लोग bsp ऑफिस पहुंच रहे हैं और bsp कार्यालय पहुंच रहे हैं और मायावती जी से मुलाकात करने की भी कोशिश कर रहे हैं। और मायावती जी जो चुनाव में हार कर भी जीत गई हैं, उनकी अहमियत अब और ज़्यादा बढ़ गई है। दोस्तों, आपने देखा होगा कि कई सारे लोग अभी भी न्योता भेज रहे हैं इंडिया गठबंधन में आने के लिए। प्रमोद तिवारी ने हाल ही में मायावती जी को न्योता भिजवाया है कि बहन जी आपकी हमें सख्त ज़रूरत है, आप इंडिया गठबंधन में आ जाइए। लेकिन दोस्तों, मायावती जी ने अभी इस पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। अभी मायावती जी एक बहुत बड़ी बैठक भी करने वाली हैं। इसमें खास तौर से हार के कारणों की समीक्षा होगी और प्रत्याशियों का चयन कैसे किया जाए, जो उपचुनाव होने जा रहा है उसमें प्रत्याशी कौन-कौन से हों, आ, किस तरीके का उनका आचरण व्यवहार हो। और ख़ास तौर से दोस्तों, इस बार वो गलती नहीं होगी कि बाहरी लोगों को उपचुनाव में उतारा जाए। इस बार बहुत सोच समझकर टिकटों का बंटवारा होगा। पिछली बार लोकसभा के चुनाव में जिस तरीके से जिला अध्यक्षों के स्तर पर उम्मीदवारों पर कहीं ना कहीं वो मुहर लगाई गई थी, वो दोस्तों इस बार गलत साबित हुई। कहा जा रहा है कि जो लोकसभा चुनाव के प्रत्याशी थे कई, वो डमी उतार दिए गए और जिला अध्यक्षों ने ये साजिश रची, ऐसी भी रिपोर्ट सामने आ रही है। हालांकि दोस्तों फाइनल रिपोर्ट 20 जून के बाद ही आएगी और 23 जून को माना जा रहा है एक बड़ी बैठक बसपा सुप्रीमो करने जा रही हैं और वो जो बैठक होगी आगामी चुनाव की रणनीति पर चर्चा की जाएगी उसमें, और हार के कारणों की भी समीक्षा लगातार हो ही रही है, रिपोर्ट तैयार हो रही है। दोस्तों, ये जो 16 सीटें हैं जिन पर उपचुनाव होने जा रहा है, ये कोई मामूली चुनाव नहीं है।
ये ठीक वैसे है जैसे घोसी के बाद लोकसभा का चुनाव हुआ था। घोसी के चुनाव को भी सत्ता के सेमीफाइनल के तौर पर देखा गया था और घोसी सीट के नतीजे आपको याद होंगे। घोसी सीट पर समाजवादी पार्टी ने जीत हासिल की थी और जैसे समाजवादी पार्टी ने जीत हासिल की, फूले नहीं समा रही थी और कह रही थी कि अब तो हम नंबर वन बनेंगे, और हुआ भी वैसा। समाजवादी पार्टी उत्तर प्रदेश में नंबर वन बन गई है, सैंतीस सांसद लेकर आई है। बहुत बड़ी बात है दोस्तों, बहुत बड़ी अचीवमेंट है, एक क्षेत्रीय पार्टी के लिए बहुत बड़ी अचीवमेंट है। और आपको याद दिला दूं, जब घोसी का उपचुनाव हुआ था, विधानसभा का उपचुनाव हुआ था, तो उसमें मायावती जी ने अपने प्रत्याशी नहीं उतारे थे। लेकिन दोस्तों, बहुजन समाज के जो चिंतक हैं, विश्लेषक हैं, वो ये मान रहे हैं कि वो एक बहुत बड़ी चूक हुई बसपा से। बसपा को भी घोसी में अपना कैंडिडेट उतारना चाहिए। उसके बाद लोगों ने मंथन करना शुरू किया, bsp के नेताओं ने भी कहा हाँ भाई गलती हुई, उतारना चाहिए था। और अब उसी घोसी से सबक लेते हुए उत्तर प्रदेश के आगामी विधानसभा के उपचुनाव में बसपा सभी सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेगी। दोस्तों, ये जो 16 सीटें हैं जो हमने आपको बताई हैं, वो समाजवादी पार्टी या भारतीय जनता पार्टी इन्हीं के ही विधायक हैं। चैलेंजेस bsp के सामने बहुत सारी हैं, चुनौतियां बहुत सारी हैं। पिछली बार हमने देखा 2022 के चुनाव में bsp को मात्र एक सीट पर जीत हासिल हुई थी और लोकसभा चुनाव में बसपा का खाता भी नहीं खुला। तो इस समय सबसे ज़्यादा अगर चुनौती किसी पार्टी के सामने है तो वो बहुजन समाज पार्टी है। हालांकि मायावती जी ने साफ तौर पर कहा है कि हमें चुनौतियों का सामना करना आता है, हमें हार कर जीतना आता है, हमें हार में भी सबक दिखता है और हम हार मानने वाले नहीं हैं। एक दिन हमारी सत्ता आएगी। जैसे हमने चार बार उत्तर प्रदेश का नेतृत्व किया, एक बार फिर हम उत्तर प्रदेश का नेतृत्व करेंगे। और दोस्तों, ये ख्वाब सिर्फ मायावती जी का नहीं है, बल्कि तमाम बहुजनों का भी है। वो बहुजन जो मायावती जी के राज में सुरक्षित महसूस करते थे। कहा जाता है कि जो मायावती जी का शासन था वहाँ पर असली राम राज्य था। माफिया गुंडे खुद घर छोड़ छोड़ कर भाग रहे थे। बिना बुलडोजर चलाए मायावती जी ने दहशत पैदा कर दी थी माफियाओं में। इस सरकार के बारे में दोस्तों कहा जा रहा है कि यह सरकार बुलडोजर से डराने का काम करती है और मुसलमानों को टारगेट कर रही है। लेकिन मायावती जी के शासन में सब लोग खुशहाल थे। और दोस्तों, जहां तक मुसलमानों की बात है, इस बार आपने देखा कि मायावती जी ने लोकसभा के चुनाव में किस प्रकार से 20 से 22 लोकसभा सीटों पर मुसलमानों को टिकट दिया था। और जब मायावती जी ने मुसलमानों को टिकट दिया तब आलोचना हुई कि ये बीजेपी को जिताने का काम कर रही हैं। जब 43 सीटों पर जीत हासिल की तो अब ये बात कोई नहीं कह रहा है कि मायावती जी ने मुसलमानों को टिकट इसलिए दिया था कि बीजेपी को फायदा पहुंचे। ये नैरेटिव समाप्त हो गया दोस्तों। हाँ, बीच में एक नया नैरेटिव आया था कि 16 सीटों पर bsp की वजह से बीजेपी जीत गई। अरे बीजेपी तो 33 सीटों पर जीती है, तो बाकी जो 17 सीटें हैं उन पर क्यों नहीं कहा जा रहा है कि bsp की वजह से इंडिया गठबंधन जीत गई? तो नैरेटिव जो इस समय नकारात्मक नैरेटिव चल रहा है दोस्तों, वो bsp के खिलाफ ही चल रहा है। bsp बहुत सारे मोर्चों पर लड़ाई लड़ रही है। एक तरफ तो गोदी मीडिया से लड़ाई है, दूसरी तरफ bsp में कुछ ऐसे नेता आ गए हैं जो स्वार्थ की राजनीति करते हैं, उन्हें सिर्फ अपने से मतलब है, वो घर से बाहर निकलना नहीं जानते हैं, वो ऑफिस में एसी में बैठकर काम करते हैं। तो ऐसे नेताओं को क्या मायावती जी पार्टी से बाहर निकालेंगी? और ख़ास तौर से इस समय सबसे ज़्यादा चर्चा है सतीश मिश्रा जी की। कहा जा रहा है सतीश मिश्रा जी ने पार्टी को डैमेज किया। अब लोग सोशल मीडिया पर लिख रहे हैं ये बात कि सतीश मिश्रा से बसपा को नुकसान हुआ। दोस्तों, सोशल मीडिया पर इस समय सतीश मिश्रा जी के खिलाफ तमाम तरह के लेख लिखे जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि जब तक मायावती जी इन्हें नहीं निकालेंगी तब तक पार्टी का कल्याण नहीं होगा। लेकिन बड़ा सवाल, क्या सतीश मिश्रा जी अकेले जिम्मेदार हैं? क्या वाकई सतीश मिश्रा जी इतने बड़े फैक्टर हो गए हैं कि वो बसपा को डुबा रहे हैं? और मायावती जी क्या ऐसे व्यक्ति को अपने साथ में लेकर चलेंगी जो बहुजन मूवमेंट को ख़राब कर दे? क्योंकि दोस्तों, मायावती जी तो लगातार कहती हैं कि भाई बहुजन मूवमेंट है, ये कोई पार्टी वार्टी नहीं है। लेकिन पार्टी भी मानना पड़ेगा बसपा को। बहुजन मूवमेंट ठीक है, जब तक आप सत्ता में नहीं आते तब तक आप अपने लोगों को आत्मनिर्भर भी नहीं बना सकते। आज दलित मुसलमानों की स्थिति क्या है ये सभी जानते हैं। अभी संविधान भी सही तरीके से लागू नहीं हुआ है। अगर संविधान सही तरीके से लागू हुआ होता तो लोग पाँच किलो राशन लेने पर मजबूर नहीं होते। घोड़ी चढ़ने पर, मूछ रखने पर लोगों को मार नहीं दिया जाता। अत्याचार जो हो रहे हैं वो बंद हो जाते। तो दोस्तों, बहुजन मूवमेंट तो ठीक है, लेकिन bsp को एक पार्टी के तौर पर भी रखा जाना चाहिए, क्योंकि ये पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है और चुनाव लड़ती है देश भर में। तो ऐसे में ये पार्टी जब सुरक्षित रहेगी तो बहुजन मूवमेंट आगे बढ़ पाएगा। नहीं तो दोस्तों, ऐसे बहुत सारे सामाजिक संगठन देश में चल रहे हैं जिनका कोई वजूद नहीं है। तो वजूद तब आएगा जब सत्ता मिलेगी। और मायावती जी अपने लोगों के लिए, बहुजनों के लिए तब कुछ कर पाएंगी जब वो सत्ता में वापस आएंगी, और सत्ता में तब वापस आएंगी जब दमदारी से चुनाव लड़ेंगी। तो दोस्तों, बड़ी खबर यही है कि अब सत्ता में वापस आने के लिए bsp ने भी कमर कस ली है। जो 16 सीटों पर उपचुनाव होने जा रहा है उत्तर प्रदेश में, दमदारी से, मजबूती से bsp चुनाव लड़ेगी। अब गठबंधन करेगी नहीं करेगी, इसको लेकर दोस्तों अभी कोई जानकारी सामने नहीं आई है। और बसपा ये चुनाव इसलिए भी लड़ेगी जिससे 2027 में और भी मजबूती के साथ वो मैदान में उतर सके। बहरहाल दोस्तों, इस वीडियो में फिलहाल के लिए बस इतना ही। मायावती जी की रणनीति पर, मायावती जी इस तरीके से मेहनत करना शुरू कर चुकी हैं, उसको लेकर आप क्या कहेंगे, अपनी प्रतिक्रिया दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।